अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूँ आर्टी टेली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज की अध्याए में आप जानेंगे गोल्डन रूल्स ओफ अकाउंटिंग क्या है इससे पहले वाली वीडियो में आपने जाना कि अकांट क्या है और अकांट्स कितने प्रकार के होते हैं अब हम आपको बताएंगे कि जिने golden rules of accounting कहते हैं, किस खाते को debit और किस खाते को credit करना है, ये लिणे करना होता है। जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि खाते तीन प्रकार के होते हैं, तो आएए पहले इन तीनों टाइप के खातों के लिए golden rules of accounting को समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं व्यक्तिकत खातों के लिए नियम, यानि rules for personal accounts, ये नियम है पाने वाले को debit करो, यानि debit the receiver, और देने वाले को credit करो, यानि credit the giver, वास्तविक खातों के लिए नियम है जो वस्तु व्यापार में आए, उसे debit करो, मतलब debit what comes in, और जो वस्तु व्यापार से जाए, उसे credit करो, यानि credit what goes out, nominal accounts यानि नाम मात्र के खातों के लिए नियम है, सभी खर्च एवं हानियों को debit करो, मतलब debit all expenses and losses, और सभी आय और लाभों को credit करो, यानि credit all incomes and gains, अभी जो हमने golden rules बताए, उनमें जो terms आई है, उसमें से income और expenses के बारे में हम पहले ही बता चुके हैं, अब हम losses और gains के बारे में बता देते हैं, सबसे पहले देखते हैं, हानि यानि losses क्या होते हैं, जब व्याय या खर्च, मतलब expenses, राजस्व यानि revenue से अधिक होते हैं, तो व्याय का आधिक, यानि ज्यादा खर्च, हा करता है इसे गुदारन से समझ लेते हैं माल लीजिए हमें रवेन्यू के रूप में 10,000 रुपए प्राप्त हुए और इस रवेन्यू को प्राप्त करने के लिए हमने 12,000 रुपए खर्च कर दिये इसका मतलब यह हुआ कि हमें 2,000 रुपए की हानी हुई पूंजी पर इसका होता है यह समझ लेते हैं जब राजस्व यानि रेवेन्यू व्याय यानि एक्सपेंसस से अधिक होता है तो राजस्व की यह जो अधिकता है वो लाब कहलाती है यह एक प्रकार की मौद्रिक प्राप्ती है जो व्यवसाई के व्यभार के फलस्वरू प्राप्त होती है जै दोनों का पचास हजार रुपए का अंतर लाब यानि प्रॉफिट कहलाएगा पूंजी पर इसका प्रभाव ये होगा कि पहले हमारी पूंजी एक लाख रुपए थी जो आप पचास हजार रुपए बढ़कर देड़ लाख रुपए हो गई है अब देखते हैं आमदनी यान याणि गेंज क्या होते है हमारे मुख्य वेउसाय से प्राप्त होने वारे राजस्व को छोड़कर यादि कोई अन्य राजस्व प्राप्त होता है तो उसमें से मूल लागत कम करने के बाद जो बशता है वह गेंड केहलाता है जैसे हमारी कोई समपत्ति जिसका बहीक उसे हमने 10,000 रुपए में बेचा, यानि हमें 2,000 रुपए की प्राप्ती हुई, यह जो प्राप्ती है वो आमदनी यानि गेन कहलाएगी तो यहां आपने देखा कि आमदनी में राजस्व में से केवल कॉस्ट घटाई जाती है, जबकि लाप निकालने के लिए राजस्व में से मूल लागत के साथ अन्य खर्चे भी लिटाए जाते हैं अभी आपने इस वीडियो में गोल्डन रूल्स अफ अकाउंटिंग के बारे में जाना, इसके बाद वाली वीडियो में हम इन नियमों का उप्योग करना और मैन्योल अकाउंटिंग की प्रोसेस के अंतरगत आने वाले जर्नल के बारे में बताएंगे